बाई और बेहनों ब्रस्ता चार पर कारवाई के साथ ही हमारी सरकार देश के हर उस व्यक्ति हर उस उलाके तक पहुँच रही हैं जिस तरह पहले विकास की योजनाएं नहीं पहुच पाई साथियों आज हाथी के बाद ये पहली सरकार है जिसने गाउं में रहने वाली महिलाओं के बाड़े में सोचा उनके लिए काम किया उजवला योजना का सबसे ज़्यादा पाईदा गाउं की महिलाओं को हो रहा है सच्छ भारत मिशन के साथ बने सोचा लए उसका भी सबसे ज़्यादा गाउं की महिलाओं की जिन्दगी से मुश्किलों को कम किया है प्रदान मंत्रियावाद योजना के सहे हमने गाउं में जो देड करोर घर बनवाए है हमने नियम बनाया है कि नए घर पर पहला हाग महिलाओं का होगा इसलिए गरों की रजिश्री महिलाओं के ही नाम हुई है मिश्यन इंद्र धनूस के तहप जान लेवा बिमारियों से बचाने के लिए जो टीके लगाए जा रहे है है उसका लाब भी गाउं के महिलाओं को सबसे ज़्यादा हुआ है राश्त्रिय पोशन अभ्यान का भी सबसे ज़्यादा लाब गाउं की महिलाओं को हो रहा है हमने जो जंदन युजना के तहब बैंक खाते खुलवाए उसमें भी गाउं की महिलाओं ने करोणों की संख्छा में अपने बैंक खाते खुलवाए है इतना ही नहीं आशा और एनेम बेनों के जो वेतन में खुद्धी हुई है जो उन्हें मुक्त सुरक्षा भीमा दिया कबद दिया गया है उसका भी सबसे ज़्यादा लाब गाउं की महिलाओं को हुआ है सवपाग्य योजना के तहट बड़ी संख्या में गाउं में मुक्त बिजली कनेक्शन दिये गए है जिसकी वज़े से गाउं की महिलाओं का जीवन आसान हुआ है और उन्हें सुरक्षा भी मिली है महिला सेलफेल गुर्प को पहले के मुकाबले भाजबा सरकार ने करीब दो गुनी मदब दी है इसका भी सबसे ज़्यादा लाब गाउं की ही महिलाओं को हुआ है मुद्रा योजना के तहर बीना बैंक गारंटी कर्थ का भी लाब बड़ी संचा में गाउं की महिलाओं को हुआ है इसने गाउं की महिलाओं को स्वरोजगार की ताकत दी है